आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है। Verbal Maths By ABHAS SAINI में आप सभी का स्वागत है। जब से मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया है तब से मैंने एसएससी में इस टाइप के बेहतरीन क्वेश्चन आज तक नहीं देखे। एक आध एक आध होता है, लेकिन कल कल में मेरे पास तीन सवाल आए और तीनों सवाल जो आपका हेड कांस्टेबल वाला, जो वायरलेस ऑपरेटर वाला जो एग्जाम हो रहा है आई गेस, उसमें से बता रहे हैं बच्चे। ठीक है, तीनों क्वेश्चन दिखा देता हूँ, एक, दो और तीन। ठीक है, और ये वाला क्वेश्चन तो मैंने, इस टाइप का क्वेश्चन तो मैंने कल भी कराया था डे टू में। थोड़ा समय लगेगा, बहुत तसल्ली से समझाना पड़ेगा। सारे क्वेश्चन अपने आप में एक से एक है। ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना है। पहला क्वेश्चन, कितने पेयर्स बनेंगे एक्स वाई के अगर एक सेट है जिसके अंदर एक से लेके 43 तक, यानी आपके पास सेट है 1 2 3 4 5 43 तक नंबर है, मतलब एक्स के अंदर भी इनमें से कोई भी नंबर आ सकता है, वाई के अंदर भी इनमें से कोई भी नंबर आ सकता है। ठीक है, बस ये ध्यान रखना कि एक्स बड़ा होना चाहिए वाई से। ठीक है, एक्स आपका बड़ा होना चाहिए वाई से। सम ऑफ एक्स और वाई इवन चाहिए। दो कंडीशन है कि एक्स बड़ा होना चाहिए वाई से और सम ऑफ एक्स और वाई इवन आना चाहिए। मतलब आप ऐसे समझ लो, पहले एग्जांपल दे देता हूं मैं, ये कहना चाह रहे हैं कि जैसे अगर आपके पास एक सेट है एक दो तीन चार, इसमें से अगर मैं देखूं एक्स के अंदर मैं ये सारी वैल्यू ले सकता हूं, वाई के अंदर भी मैं ये सारी वैल्यू ले सकता हूं। आपको एक्स वाई का सेट बनाना है, इस तरीके से बनाना है कि एक्स बड़ा होना चाहिए वाई से, पहली बात, और दोनों का जोड़, दोनों का जोड़ इवन होना चाहिए। तो इवन बनाने का तरीका है, इवन कैसे बनता है, ऑड प्लस ऑड से भी इवन बन जाता है, और अगर मैं इवन प्लस इवन जोड़ूंगा तो तो इवन रहेगा ही। तो दो केसेस देखने पड़ेंगे। पहला केस, अगर मैं एग्जांपल दे रहा हूं पहले मैं, ठीक है, कि यदि मान लो आपने ले लिया चार, इवन इवन वाला ले लेते हैं, तो चार के साथ आपका चार और दो वाला बन जाएगा, एक बन गया, मतलब इस इसमें से छोटे वाला लेना है, आपने बोल दिया ये ले सकते हो बस आप, ठीक है, एक ही केस। और दूसरा अगर मैं देखूं ऑड ऑड, तो अगर तीन ले रहे हो तो तीन के साथ आपका एक बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है, और तीन के साथ आपका एक ही बनेगा ऑड वाला। इसीलिए अब ये तो बहुत सिंपल सिंप्लीफाई हो गया कि मतलब मेरे ये दो पेयर बन गए। लेकिन अगर मैंने यहाँ पे 43 तक लिख दिया, 43 तक, तो मेरे कितने पेयर्स बनेंगे ये पूछ रहा है। तो आप एक बात समझो, बहुत ही बेहतरीन, मैंने बोला y में 1 2 3 43 तक हो सकते हैं, x में 1 2 3, मतलब इनमें से कोई भी हो सकता है। सबसे पहले केस वन, हमें चाहिए E one plus E one ताकि इवन बनाए। ध्यान से सुनना, सैल्यूट है क्वेश्चन बनाने वाले को, और मैं बहुत ज्यादा खुश हूं कि इस level के क्वेश्चन अगर एसएससी पूछ रहा है मतलब फ्यूचर ब्राइट है। ठीक है <laughs> ठीक है, E one plus E one बराबर ये वाला केस ले रहा हूं मैं। ठीक है, आप देखो यहाँ पे x की वैल्यू आपको हमेशा बड़ी रखनी है, y की छोटी रखनी है। आपने बोला y का पहले दो ले लो, अगर दो ले लोगे तो यहाँ पे कौन सी कौन सी, चार भी ले सकते हो, दो के साथ छह भी ले सकते हो, दो के साथ आठ भी ले सकते हो, और दो के साथ dot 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 forty two तक ले सकते हो। यानी कि कितने पेयर बन जाएंगे सिर्फ दो से। तो आपने बोला कि थर्टी एट नाइनटीन ट्वेंटी, यानी कि ट्वेंटी पेयर्स बन गए। कैसे गिना मैंने? मैंने गिन दिया last term minus first term, यानी forty two minus four divided by difference plus one, यानी कि आपने सीधा सीधा कर दिया बीस बन गए। यानी कि जब मैं दो ले रहा हूं, y के अंदर दो ले रहा हूं, तो सिर्फ y के अंदर दो लेने से जो सेट ऑफ पेयर बने वो बीस बन गए। अब आप बोलोगे y के अंदर आप अगला इवन नंबर चार भी ले सकते हो, तो जब मैं चार लूंगा तो छह, चार के साथ आठ, dot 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 forty two तक, यानी कि अब उन्नीस बन जाएंगे, उन्नीस। तो आप समझ गए कि इवन इवन वाले केस में अगर हम ध्यान से देखें तो बीस, फिर उन्नीस बनेंगे, फिर अठारह बनेंगे और dot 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 one तक बनेंगे। यानी कि सिर्फ पेयरिंग देख रहे हैं, जब हम इवन इवन वाला केस लिया तो ये आ गया। इसको जोड़ने का क्या तरीका होता है, twenty into twenty one n n plus one by two, यानी दो सौ दस तो यही आ गया। सिर्फ पहला केस है ये, यानी कि ये वो केस है जब मैंने केवल इवन और इवन को जोड़ के इवन बनाया। ठीक है, अगर हम बात कर रहे हैं कि अगर ऑड और ऑड को जोड़ के, अब केस टू यहां से भी बनेंगे भाई, ऑब्वियस सी बात है। तो आपने बोला यहां पे वन ले लो, अगर यहां पे वन ले लोगे तो यहां पे तीन ले सकते हो, पांच ले सकते हो, dot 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 forty three भी ले सकते हो। यानी last term minus first term divided by difference plus one, यानी कि ये इक्कीस आ गए, ऐसे इक्कीस बनेंगे। फिर आप यहां पे तीन ले लोगे तो तीन के बाद यहां पे पांच, तीन सात, dot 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 forty three, यानी कि यहां पे बीस। यानी अब आपके पास बीस, इक्कीस, सॉरी इक्कीस से शुरू करना था, इक्कीस, बीस, उन्नीस एंड सो ऑन। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, वंडरफुल क्वेश्चन। यानी इस टाइप के कितने पेयर बनेंगे ऑड ऑड वाले केस में? आपने बोला जोड़ दो इसको भी, इक्कीस इंटू बाईस बटे दो, n n plus one by two, यहां पर कितना आ गया ग्यारह, दो सौ इकतीस। अब आपको चाहिए टोटल कि कितने पेयर बनेंगे। दो सौ दस पेयर तो तब बन रहे थे जब मैंने इवन इवन वाला केस लिया, दो सौ इकतीस पेयर्स तब बन रहे हैं जब आप ऑड ऑड वाला केस ले रहे हो। तो four forty one is the correct answer.
अब अगर इस लेवल पे एसएससी पूछ रहा है तो डरने वाली कोई बात नहीं है, सबने ही स्किप किया होगा। लेकिन हाँ, आने वाले टाइम में धीरे धीरे धीरे, अब जैसे तीन क्वेश्चन बता रहे हैं कल की शिफ्ट में, बढ़िया क्या सोच के दिए हैं वो वही बता सकता है, बट हमारा फर्ज है एज अ टीचर कराना और इस तरीके से कराना कि रिपीट जब कभी भी दोबारा आएगा तो आप इसको कर सकते हो। मैं इसका चाहता तो मैं इसका एक रटा रटा मेथड भी करवा सकता था, एक फॉर्मूला बता देता कैसे होगा, लेकिन उसके लिए भी फिर दो फॉर्मूले याद करने पड़ते कि जब 43 संख्या है और संख्या है उसका अलग, इवन संख्या है उसका अलग, लेकिन कुछ फायदा नहीं है, सीखना चाहिए आपको ढंग से। क्वेश्चन नंबर टू, पांच लेटर, अब ये इसको रीजनिंग में भी कह सकते हो, मैथ्स में भी कह सकते हो। पांच लेटर हैं B A E A N, इनको इस मैनर्स में मैनर में अरेंज किया कि जैसे डिक्शनरी में होते हैं, यानी अगर डिक्शनरी में सबसे पहला वर्ड देखें तो बनेगा A A B E N, सबसे पहला वर्ड। आपने बोला हाँ यार सही बोल रहे हो, सबसे पहला वर्ड ये बनेगा। दूसरा word A A B N E, तीसरा word A A E B N and so on. इस तरीके से डिक्शनरी में बन जाएंगे। यानी आप बोलोगे ठीक है ऐसा कुछ कह रहा है वो, तो आप बताओ what is the place on, मतलब कि अब जैसे ये पहला वर्ड था, ये दूसरा वर्ड था, तीसरा वर्ड था, ये जब लिखा होगा तो कौन सा होगा? पचासवां प्लेस है, बावनवा प्लेस है, फिफ्टी सिक्स प्लेस है, फिफ्टी फोर प्लेस है। अद्भुत सवाल, ठीक है। आप मुझे बताओ, जैसे अगर मैं शुरुआत कर रहा हूं, पहले मैंने ए से शुरू किया, आपने बोला ठीक है, यानी अगर मैं इसकी बात करता हूं, इसके लिए थोड़ा बहुत अगर आपने मेरी प्रोबेबिलिटी वाली क्लास देखी है तो उसमें मैंने परम्यूटेशन वाली चीज थोड़ी सी बता रखी है, उसी से हो जाएगा। कि आपने बोल दिया यहाँ पे चार तीन दो एक, क्योंकि अगर फिक्स है, एक पोजीशन फिक्स है, तो यहाँ पे चार तीन दो एक, यानी कि आप बोलोगे ए ए से स्टार्ट होने वाले चौबीस आएंगे, ए ए से स्टार्ट, यानी कि चौबीसवें नंबर तक भी ए ए ही चलेगा, चौबीसवें नंबर तक भी ए ए चलेगा, फोर फैक्टोरियल। अब दूसरा फिर बी से स्टार्ट होगा, अब B A A E N, B A A N E, इस तरीके से, यानी कि अब ये पच्चीस छब्बीस ऐसे करके पच्चीसवां छब्बीसवां। अब यहां देखो आप, क्योंकि अब ये जो चीज है डबल ए आ गई, अब आपने बोला इसको भी फोर फैक्टोरियल बोल देते, पर डबल ए आने की वजह से चाहे मैं इसको आगे पीछे कर लूं तो इसलिए मेरे डबल आ रहे हैं, तो इसको आप हाफ कर लो, यानी इस वाले केस में फोर फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय दो, यानी कि बारह ऐसे आएंगे जो बी से स्टार्ट होंगे, बारह ऐसे आएंगे जो बी से स्टार्ट होंगे। अगला आपने बोला ई, E A A B N, तो बारह ऐसे आएंगे जो ई से स्टार्ट होंगे। थोड़ा दिमाग पे जोर डालना पड़ेगा वरना ये बाउंसर जाएगी। फिर से बता देते हैं, जब हम ए ए से स्टार्ट कर रहे हैं तो मेरे पास चौबीस नंबर थे जो ए ए, आप ए मतलब एक, एक तरीके से डिक्शनरी पढ़ रहे हो, तो ए ए से शुरू होने वाले चौबीस हैं, फिर बी से स्टार्ट होने वाले बारह है। बारह क्यों है, चार फैक्टोरियल क्यों नहीं आया? चार फैक्टोरियल इसलिए नहीं आया क्योंकि यहाँ पे डबल ए है, ठीक है। तो डबल ए की वजह से अगर हम देखें तो जो रिपीटिशन होता है मतलब डबल आ जाता है मेरा आंसर, तो जब आंसर डबल आ जाएगा तो उसको हाफ कर दोगे आप, खत्म। अब यहां पे भी आ गया, ठीक है। अब अगला जैसे ही आप बोलोगे अगला वाला कहां से स्टार्ट होगा, एन से, और पहला नंबर क्या होगा, एन ए ए, आपका आ जाएगा N A A B E, यानी कि चौबीस ये चौबीस चौबीस अड़तालीस तक तो हो गए, उनचासवां नंबर है ये, लेकिन ये तो नहीं पूछा, इससे अगला पूछा है। पचासवां नंबर कौन सा आ जाएगा, एन ए ए ई बी, ये मेरा पचासवां नंबर है, तो पचास आंसर है, सॉल्ट। देखो अगर इस टाइप के क्वेश्चन देख के भी आपको और मतलब देखो पहली बात तो डरना तो होता नहीं है, अगर SSC ने पूछा आपको जॉब तो लेनी पड़ेगी, ऑब्वियस सी बात है। आप बैकआउट करोगे ठीक है, स्किप कर सकते हो अगर क्वेश्चन आते हैं, तीन क्वेश्चन भी आते हैं पेपर में इस टाइप के, स्किप कर सकते हो आने वाले टाइम में। बट अगर हम देखें जैसे अगर ड्रीम पोस्ट की बात होती है, किसी को एमईए में जाना है, ईडी में जाना है, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनना है, तो उसके लिए आपको पता है कि टॉप पे रहना पड़ता है, राइट। ShortVidVideo का पर्पस भी यही है, वो कोई वो वाले क्वेश्चंस नहीं कराता मैं जो दुनिया कर लेती है, वो कोई पॉइंट नहीं बनता। लेटेस्ट सवाल है, कल ही करवाने थे मुझे कल, लेकिन हमारी जो मैं एक स्पेशल सीरीज चला रहा हूँ उसका डे टू था, ठीक है। आ, आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, Telegram चैनल पे आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे सारी इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी। एक और सवाल, कल मैंने डे टू में इस टाइप का सवाल करवाया भी है, तो ये तो आसान ही रहेगा जिसने भी देखा है। तीन बटे दो, ये आसान क्वेश्चन बोलूंगा मैं इसको, लेकिन जिसने पहले नहीं किया उसको मुश्किलें आएंगी आएंगी। इनफाइनाइट तक था, ठीक है, एस बाई टू कर लो, three by S by two जब करोगे आप, ठीक है, मैंने एस बाई टू कर दिया, कल वाले में एस बाई थ्री करना था क्योंकि नीचे थ्री था, तो आप बोलोगे यहाँ पे three by four, five by eight, dot dot dot, पहली में से दूसरा माइनस कर दो तो S by two, one minus S by two, ये एस बाई टू आ गया, ऐसा ही है, ठीक है। और यहाँ पे आपका आ गया three by two plus two by four plus two by eight dot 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 dot. तो यहाँ पे three by two, two by four बाहर ले लो, अंदर बच गया one plus one by two ठीक है, plus one by four dot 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 dot. तो ये जीपी में है, इनफाइनाइट तक है, आपने बोल दिया यहाँ पे one by two. Sum of GP infinite की वैल्यू होती है A one minus R, this is first term, this is common ratio. तो आप बोलोगे इसको अगर मैं अलग से रफ में सॉल्व कर देता हूं कि one, one by two, one by four dot dot dot, तो आप बोलोगे सम जो आएगा वो आएगा A one upon one minus R. R मतलब होता है किस चीज से मल्टीप्लाई हो रहा है, वन बाई टू। तो आपने बोल दिया यहाँ पर हाफ यानी टू, इस, इस वाले, इस वाली चीज की वैल्यू आ गई टू। तो इस पूरे की जगह यहाँ पे लिख देते हैं एस बाई टू की वैल्यू आ गई three by two plus one by two into two, two से टू कट गया तो ये आपका आंसर आ गया five by two. S by two की वैल्यू फाइव बाई टू, टू से टू कट गया, एस की वैल्यू फाइव। अब जो बच्चे पेपर देने जा रहे हैं ना वही कंफर्म कर सकते हैं कि ये तीन क्वेश्चन आए थे या नहीं आए थे, ठीक है। अब हम तो बस आप लोगों की बातें सुन सकते हैं, जब तक की नहीं आती तब तक आपकी बात सच मान के सॉल्व करवा देते हैं। लेकिन बच्चे बता रहे हैं कि ये क्वेश्चन आए हैं और सब ट्रस्टवर्दी बच्चे हैं, ठीक है। आई होप कि आपको अब ये, इसको आप रीजनिंग में भी ले सकते हो ये वाला, कि आप मैथ्स में ले लो, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है जब से मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया है, ठीक है, यूट्यूब पे, तो सबसे बेस्ट क्वेश्चन मेरे को अभी तक जो मैंने करवाए हैं वो सबसे बढ़िया यही क्वेश्चन लगे मुझे। बेस्ट इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा फिल्टर ज़्यादा इजीली हो जाएगा कि किसको कितना आता है फिल्टर करने के लिए, बट ठीक है, ठीक है, आप अच्छे से इसको करिए तीनों क्वेश्चन को। आई होप समझ में आ गया होगा। कमेंट सेक्शन में बताइए इज इट क्लियर और नॉट। और thank you so much. Session dismiss. Session को लाइक कर देना अगर पसंद आए तो। धन्यवाद।
हम ठीक है। ठीक कहाँ है? अरे ठीक कहाँ है? अरे ठीक है। अरे ठीक कहाँ है साला? ठीक कहाँ है?